Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज इंडियन कोस्ट गार्ड की तरफ से नोटिफिकेशन आया है जिसमें बहुत ही अच्छी संख्या में वैकेंसी आई है। इसमें फ्रेंड्स पोस्ट जो है जीडी के लिए आया है और CPL, SSA और technical engineer, technical electrical, mechanical और इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए और लॉ के लिए है, जिसमें टोटल वैकेंसी 71 पोस्ट है और एप्लीकेशन फ़ीस 250 रुपये है। और डेट स्टार्टिंग जो है एप्लीकेशन की 25 जनवरी 2023 है और लास्ट डेट एप्लीकेशन का है 9 फरवरी 2023। और इसकी एज लिमिट जो है जीडी के लिए जिनका जन्म 1 जुलाई 1998 से लेके 30 जून 2002 के बीच हुआ है उनके लिए। और कमर्शियल पायलट एंट्री मतलब CPL SSA के लिए जो है 1 जुलाई 1998 से लेके 30 जून 2004 के बीच हो उनका जन्म, उनके लिए। और मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए जो है 1 जुलाई से लेके 1998 से 30 जून 2002 के बीच हो उनका जन्म। और लो एंट्री कैंडिडेट के लिए 1 जुलाई 1994 से लेके 30 जुलाई और जून 2002 के बीच। और इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो मांगा गया है जीडी के लिए बैचलर डिग्री 12 और डिप्लोमा करंटली वैलिड और कमर्शियल पायलट लाइसेंस, और इसमें जो है पायलट कमर्शियल लाइसेंस PCL और टेक्निकल इंजीनियर और टेक्निकल इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल के लिए इंजीनियरिंग डिग्री होनी चाहिए और लो एंट्री के लिए लॉ की डिग्री होनी चाहिए। और पोस्ट जो है जीडी के लिए 40 वैकेंसी है और CPL SS के लिए 10 वैकेंसी और टेक्निकल इंजीनियर के लिए 6 और टेक्निकल इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए 14 है। ये 6 जो है मैकेनिकल के लिए और लॉ के लिए 1 है। और इसमें पे स्केल जो है आप फ्रेंड्स वीडियो पॉज करके देख लीजिए, नहीं तो ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। इसमें डायरेक्टर जनरल के लिए 2,05,400 रुपये है और एग्ज़ाम शेड्यूल जो है मार्च से लेके दिसंबर के एंड तक होगा। इसे भी फ्रेंड्स वो पोज करके देख लीजिएगा। और ये फ्रेंड्स इम्पोर्टेंट लिंक दिया है और 25 जनवरी को स्टार्ट होगा और 9 फरवरी को लास्ट डेट है। और इसका लिंक भी नीचे दिएगा, इसे टाइप करके फॉर्म फिल कर लीजिएगा। फ्रेंड्स अगर आपको अच्छी लगे वीडियो तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you friends.